अगर आपका सपना पायलट बन हवाई जहाज उड़ाने का है तो आज हम आपको पायलट बनने के लिए ज़रूरी योग्यता, कोर्स और फीस की जानकारी के अलावा यह भी बताएंगे कि कमर्शियल पायलट को कितना वेतन मिलता है। नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए जानते हैं पायलट बनने की पूरी प्रक्रिया। भारत में दो तरह से पायलट बना जा सकता है। एक तो आप भारतीय वायु सेना में भर्ती होकर फाइटर प्लेन के पायलट बन सकते हैं। दूसरा, आप कमर्शियल पायलट बनकर यात्री विमानों को उड़ा सकते हैं। कमर्शियल पायलट बनने के बाद आपको इंडिगो, विस्तारा जैसी कंपनियों में नौकरी मिल सकती है। आज हम आपको कमर्शियल पायलट बनने की प्रक्रिया के बारे में बता रहे हैं। सबसे पहले कमर्शियल पायलट बनने की योग्यता के बारे में जान लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले तो उम्मीदवार को भारत का नागरिक होना चाहिए। उम्मीदवार की उम्र अट्ठारह से बत्तीस साल के बीच होनी चाहिए। बारहवीं क्लास में उम्मीदवार के फिजिक्स, गणित और अंग्रेजी में पचास फीसदी से अधिक नंबर होने चाहिए। उम्मीदवार की लंबाई पाँच फीट से अधिक होनी चाहिए और उसकी आंखों की दृष्टि चश्मा लगाने के बाद छः बाई छः होनी चाहिए। इसके अलावा वह मानसिक रूप से मजबूत होना चाहिए। जिन उम्मीदवारों ने बिना फिजिक्स और गणित के बारहवीं की परीक्षा पास की है उन्हें निराश होने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि ऐसे उम्मीदवार एन आई ओ एस से इन दोनों परीक्षाओं को पास करके भी पायलट बन सकते हैं। कमर्शियल पायलट बनने के लिए उम्मीदवार को Directorate General of Civil Aviation यानी डी जी सी ए से मान्यता प्राप्त किसी फ्लाइंग स्कूल या क्लब में एडमिशन लेना होगा। भारत में ऐसे तैंतालीस फ्लाइंग क्लब या स्कूल हैं। इसके लिए सबसे पहले उम्मीदवार को एक प्रवेश परीक्षा देनी होगी। प्रवेश परीक्षा में पास होने के बाद उम्मीदवार को एक पायलट एप्टीट्यूड टेस्ट देना होगा। इसके बाद उम्मीदवार का इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में पास होने वाले उम्मीदवारों को फ्लाइंग क्लब या स्कूल में दाखिला मिल जाएगा। एडमिशन मिलने के साथ ही उम्मीदवार को स्टूडेंट पायलट लाइसेंस यानी S P L दे दिया जाता है। स्टूडेंट पायलट लाइसेंस मिलने के बाद उम्मीदवार को प्रशिक्षण देना शुरू कर दिया जाता है। साठ घंटे का प्रशिक्षण पूरा होने के बाद उम्मीदवार को प्राइवेट पायलट लाइसेंस यानी P P L प्रदान किया जाता है। इसके बाद दो सौ साठ घंटे उड़ान का प्रशिक्षण पूरा होने के बाद कमर्शियल पायलट लाइसेंस यानी C P L दिया जाता है। C P L को प्राप्त करने के बाद उम्मीदवार पेशेवर पायलट के रूप में काम करने के लिए तैयार हो जाता है।
इस कोर्स को पूरा करने में अठारह से चौबीस महीने का समय लगता है। यह अवधि पूरी तरह से फ्लाइंग क्लब या स्कूल के ऊपर निर्भर होती है। कमर्शियल Pilot Course करने के लिए उम्मीदवार को फीस के रूप में चालीस से पैंतालीस लाख रुपए तक चुकाने होते हैं। यह फीस थोड़ी ज़्यादा ज़रूर है, लेकिन एक बार नौकरी मिलने के बाद दो से तीन साल में आप इससे अधिक कमाई कर सकोगे। कमर्शियल पायलट लाइसेंस प्राप्त करने के बाद उम्मीदवार को एयरलाइंस कंपनी में नौकरी के लिए आवेदन करना होगा। पायलट के रूप में नौकरी देने वाली कंपनी में उम्मीदवार को type rating trainning करनी होगी। type rating trainning के लिए भी उम्मीदवार को तीस से चालीस लाख रुपए खर्च करने होंगे। चार से पाँच सप्ताह की type rating trainning के तहत एयरलाइंस कंपनियां नए पायलट को अपने हवाई जहाज चलाने का प्रशिक्षण देती हैं। कमर्शियल पायलट बनने का एक और भी तरीका है। एयरलाइंस कंपनियों के कैडेट ट्रेनिंग प्रोग्राम के जरिए भी कमर्शियल पायलट बना जा सकता है। निजी एयरलाइंस कंपनियां कैडेट ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाती हैं। इन कार्यक्रमों में एडमिशन लेने के लिए योग्यता वही होती है जो फ्लाइंग क्लब या स्कूल में एडमिशन के लिए निर्धारित है। कैडेट ट्रेनिंग प्रोग्राम की फीस साठ से अस्सी लाख रुपए के बीच होती है। कैडेट ट्रेनिंग प्रोग्राम को पूरा करने के बाद वही एयरलाइंस कंपनी उम्मीदवार को नौकरी भी देती है। अब हम आपको सबसे ज़रूरी जानकारी देते हैं और वो है पायलट के वेतन की। कमर्शियल पायलट लाइसेंस प्राप्त करने के बाद सबसे पहले पायलट को जूनियर फर्स्ट ऑफिसर का पद मिलता है। जूनियर फर्स्ट ऑफिसर को पचास हज़ार से डेढ़ लाख रुपए महीने की सैलरी मिल जाती है। पहले प्रमोशन के बाद फर्स्ट ऑफिसर का पद मिलता है और इस पद पर दो से साढ़े तीन लाख रुपए महीने का वेतन मिल सकता है। अगले प्रमोशन के बाद सीनियर फर्स्ट ऑफिसर का पद प्राप्त होता है और यहाँ पर चार से साढ़े चार लाख रुपए महीने तक सैलरी मिल सकती है। पाँच से छः साल बाद किसी पायलट को कैप्टन का पद मिलता है और इस पद पर पायलट को छः लाख रुपए महीने से अधिक वेतन मिल जाता है। ये थी कमर्शियल पायलट बनने से संबंधित पूरी जानकारी। अगर इस बारे में आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। इसके अलावा करियर से संबंधित अन्य सवाल भी आप यहां पूछ सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।